वो वहाँ से मोहर लगाएंगे पीएसटी क्वालिफाइड की। और ये अंडरटेकिंग में देखो लिखा हुआ है this is certified दे दो। हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Signature Point में। और आज का ये वीडियो हमारा अजमेर का जो फिजिकल हो रहा है, जो जीआरपी का जो फिजिकल हो रहा है, उसकी संपूर्ण जानकारी हम लेके आए हैं। तो कैसे क्या हो रहा है, कौन से कैसे documents कब चेक हो रहे हैं, कब वेट होगा, कब आपकी दौड़ हो रही है, तो सारा हम जानकारी इस वीडियो में लेके आए हैं गाइस। कि जब आप पीएसटी को पास कर लेते हो, यानी जब आप फिजिकल को जब आप फाइनली पास कर लोगे, तो आपका जो सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा क्लियर का, वो कैसा होता है वो भी हम आपको दिखाएंगे गाइस। तो बिना टाइम ख़राब किए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। जब हम गेट पे जब एंट्री लेते हैं तो एंट्री पे वहाँ पे होता क्या है, एक तो आपका एडमिट कार्ड प्लस एक आईडी चेक करते हैं। जो आईडी आपका जैसे आधार कार्ड, वोटर आईडी वगैरह, जो आईडीज़ का जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें भी आप दे सकते हो, और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो गाइज़ ये है कि सबसे पहले जब आप गेट में एंट्री कर रहे हो तो आपका एडमिट कार्ड प्लस एक आईडी चेक हो रहा है। आपका आईडी और आपका जो एडमिट कार्ड है उसको चेक कर लेगा। उसके बाद जब आप एंट्री करते हो तो आपको एक पेज दिया जाता है गाइज। हाँ, आपको एक पेज दिया जाता है। उस पेज के ऊपर होता क्या है कि जो जो documents आप लाए हो उस पर आप चेकआउट उस पर करेंगे, जो जो documents आप डिपॉजिट करवाएंगे वहाँ पे। और फिर क्या होगा, उस पेज को आप फिलअप करने के बाद में आप एंट्री, आप एंट्री लोगे। और एंट्री के बाद होगा क्या कि जैसे आप एंट्री लोगे तो आपका एडमिट कार्ड और जो सारे जो documents है, यानी जो documents और जो आपके एडमिट कार्ड है उसको वो वहाँ पे डिपॉजिट कर लेते हैं गाइस। और ये जो प्रोसेस हो रहा है ये रोल नंबर वाइज नहीं हो रहा गाइस, ये रैंडमली तरीके से हो रहा है। यानी कहने का मतलब आपका एडमिट कार्ड है, जो आपका एडमिट कार्ड है गाइस, जो एडमिट कार्ड और प्लस जो आपके documents है वो आपसे जमा कर लिए जाएंगे। और ये जो प्रोसेस होगा ये रैंडमली होगा, इस, इसका रोल नंबर से कोई वास्ता नहीं है गाइस। आगे देखते हैं आगे क्या होता है। और होता क्या है गाइस, इसके बाद जब हम आगे जाते हैं तो आगे हमें एक बायोमेट्रिक का जो एक काउंटर होता है उस काउंटर पे भेजते हैं वो लोग। वहाँ पे होगा क्या, आपका बायोमेट्रिक होगा गाइस। फिर गाइस बायोमेट्रिक होने के बाद में नेक्स्ट जो स्टेज है वो वेरिफिकेशन के लिए होती है। उसके लिए क्या करते हैं, एक नेक्स्ट काउंटर बना होता है, उस काउंटर आपको काउंटर पे वेरिफिकेशन के लिए भेजेंगे। और वेरिफिकेशन के साथ में होगा क्या, आपका जो आपको एक चेस्ट नंबर प्रोवाइड किया जाएगा। जैसे कि जो चेस्ट नंबर होता है, जैसे पाँच छः जो भी आपका रहेगा चेस्ट, वो आपको प्रोवाइड किया जाएगा गाइस। और पैरों में आपके क्या सेंसर के लिए वो सेंसर लगा जाएगा। तो उस सेंसर में क्या होगा, उस सेंसर से ही ये ना आपका जब आप रनिंग करोगे वहाँ तो वो सेंसर से ही वो काउंटिंग होगी। तो, तो गाइस क्या होगा, आपके वहाँ पे वो चिप लगाएंगे और एक सेंसर लगा रहता है जहाँ से स्टार्टिंग होती है वहाँ से वो दौड़ चालू होती है गाइस। और बैच की हम बात करें तो गाइस पचास पचास के बैच बन रहे थे, जिसमें क्या होगा, गर्ल्स का पचास और बॉयज़ का पचास पचास का बैच बनेगा। फिर क्या होगा गाइज कि है ना पचास पचास में दो बैच है ना एक साथ वो रेस करवाएंगे, और वो जब रेस करवाते हैं तो इसमें क्या हर बंदे का टाइम है ना इंडिविजुअल होगा। यानी कि वो इंडिविजुअल कैसे हुआ, इंडिविजुअल ऐसे होगा कि जब हम जो रेस जब स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पे क्या सेंसर लगे होते हैं, जैसे ही हम दौड़ते हैं तो वो जितने हम चक्कर उस पर वो हमें उस चिप के थ्रू पता चलेगा गाइस। वो चिप उस, उस जो सर्कल है उस पर चक्कर को उसको काउंट करती रहती है गाइस। ओके गाइस, आगे हम देखते हैं। और फिर होता क्या है, जब आप उसमें अगर उसको क्वालिफाई आप कर जाते हो उसके बाद आपका बॉडी वेट होगा। और आपको पता है गाइस बॉडी वेट केवल गर्ल्स का ही हो रहा है, तो बॉयज़ का बॉडी वेट नहीं होगा। और हाइट होती है जो हाइट है, और जो एक जो बॉडी वेट है वो सैंतालीस पॉइंट पचास है। उसके बाद क्या होगा गाइस, जो, जो स्टूडेंट्स है वो जो क्वालिफाइड हो जाएंगे उनको क्वालिफाइड लेटर दे दिया जाएगा गाइस। और आपको मैं बता देता हूँ कि क्वालिफाइड लेटर कैसा होता है। टेबल रिक्वायरमेंट दो हज़ार इक्कीस, फिजिकल मेजरमेंट रिपोर्ट, इसमें क्या ये रोल नंबर और ये नेम और ये मैंने छिपा दिया है। इसमें डेट आठ चार दो हज़ार इक्कीस। अब इसमें क्या है ये देख लीजिए हाइट, इसमें जो रिक्वायर्ड हाइट है वो एक सौ बावन सेंटीमीटर होती है, जो एक सौ बासठ पॉइंट चार पाई गई। और जो वेट है वो अपन को सैंतालीस पॉइंट पाँच चाहिए होता है, साढ़े सैंतालीस यानी, तो ये बावन है। और जो चेस्ट और जो चेस्ट जो एक्सपेंडेड होता है वो गाइज फीमेल्स का नहीं होता है। और इसकी पूरी जानकारी मैंने वीडियो में दे दी थी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और जब हम ये यहाँ पे जब हम पीएसटी जब क्वालिफाइड कर देते हैं गाइज, तो ये वो वहाँ से मोहर लगाएंगे पीएसटी क्वालिफाइड की। और ये अंडरटेकिंग में देखो लिखा हुआ है this is certified that my PMT was held today, मतलब कि जो मेरी पीएमटी है वो आज हुई। और ये, ये देख लीजिए आज की तारीख आठ चार दो हज़ार इक्कीस। और इसके साथ में जो measurement were recorded in my presence, यानी मेरी प्रेजेंस में रिकॉर्ड हुई। I am fully satisfied with the measurement and accept all result, यानी कि ना मतलब मैं मतलब फुली जो इन्होंने मेजरमेंट किया है उससे सेटिस्फाइड हूँ और जो भी रिजल्ट है उसको मैं एक्सपेक्ट एक्सेप्ट करता हूँ या करती हूँ। और यहाँ पे जो भी सिग्नेचर जो भी है बंदा या बंदी उसके यहाँ पे सिग्नेचर हो जाएंगे गाइस। ओके, इस टाइप का हो रहा है गाइस। और अगर हम ग्राउंड की बात करते हैं तो ग्राउंड में तो आप ये देख ही रहे हो कि मैंने वीडियो डाला था और वो देख लीजिए प्रीवियस वीडियो, उसमें देख लीजिए नॉर्मल ये ग्राउंड है, आराम से कोई दिक्कत नहीं है, आराम से ये यहाँ पे ये बंदे ये खड़े रहते हैं ये राजस्थान पुलिस के, और यहाँ पे ये दौड़ होती है। और ये जो ग्राउंड है चारों तरफ से ये ब्लॉक है, मतलब चारों तरफ से बंद है। और इसके साथ में यहाँ पे जो मिट्टी है वो आराम से समतल भूमि है एकदम। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नई नई अपडेट आपको वैकेंसी से रिलेटेड मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।